अगर आप लोग दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो आप सभी को मालूम होगा कि दैनिक भास्कर की तरफ से एक प्रतियोगिता चलाई जा रही है और आप देखेंगे कि इसका नाम है आओ जाने भारत अपना भारत। और इसमें आपको हर दिन तीन क्वेश्चंस दिए रहते हैं, तीन प्रश्न दिए रहते हैं, उनके आंसर आप लोगों को देने होते हैं और आप लोग भी कुछ इनाम के रूप में यहाँ पा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि इस प्रतियोगिता में आप किस तरह से शामिल हो सकते हैं, भाग ले सकते हैं। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल नंबर से क्या करना होगा, इस नंबर पर मिस कॉल देनी होगी, यानी कि कॉल करना होगा नौ एक नौ शून्य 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 सात दो, पाँच बार शून्य है, ठीक है। इंग्लिश में सुन लीजिए एक बार, nine one nine zero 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 seven two, five time zero है, ठीक है। इस पर जैसे ही आप लोग कॉल करेंगे उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आएगा और आप देखेंगे उसमें आपके सामने एक लिंक दी गई होगी। आप उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक होम पेज खुल जाएगा और होम पेज पर आपको कुछ सामान्य जानकारी भरनी होगी, जैसे आपका जीमेल हो गया, आपका नाम हो गया, आपकी उम्र हो गई, आपका शहर हो गया। बहुत ही साधारण जानकारी रहती है, आप लोग आसानी से उसे भर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने तीन क्वेश्चंस दिए रहे होंगे। पहला क्वेश्चन होगा कि भौतिक विज्ञान में नोबेल किस भारतीय को मिला? C V Raman, J J Thomson, Kailash Satyarthi. तो आपको बता दूं कि सी वी रमन, और सी वी रमन के बारे में आपको मालूम होगा कि हमारे देश के चंद्र श्री चंद्रशेखर वेंकट रमन की बात हो रही है। इनका जन्म सात नवंबर अठारह सौ अट्ठासी में हुआ था। इनकी डेथ इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तर में हुई थी। इन्हें भारत रत्न भी मिला था और उन्नीस सौ तीस में इन्हें क्या नोबेल पुरस्कार भी मिला था प्रकाश के विकिरण और रमन प्रभाव की खोज के लिए। तो पहले में आपका ए ऑप्शन रहेगा सी वी रमन। कैलाश सत्यार्थी आपको मालूम होगा कि शांति के क्षेत्र में इन्हें मिला था। दूसरा क्वेश्चन है कि भारत में सबसे लंबे लंबी दूरी तय करने वाली रेल कौन सी है? Rajdhani express, Shatabdi express, Vivek express. तो आपको मालूम होना चाहिए कि विवेक एक्सप्रेस है। और इसकी टोटल अगर आप लोग देखें कितना तय करती है किलोमीटर, चार हज़ार दो सौ सैंतालीस किलोमीटर दूरी तय करती है और डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक चलती है। तो आप लोगों को दूसरे में सी ऑप्शन होगा। ईवीएम में अधिकतम कितने प्रत्याशी हो सकते हैं? ये आपका वोटिंग मशीन की बात हो रही है।
इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। सोलह, चौंसठ या फिर अड़तीस, तो याद रखिए चौंसठ होंगे इसमें। तो एक में आप लोग A option C V Raman लगाएंगे, दूसरे में आपका विवेक एक्सप्रेस होगा और तीसरे में आपका चौंसठ होगा, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन होगा। कल के विजेताओं को अगर हम लोग देख लें, पहले रोहित भाटिया थे, दूसरे मेघा चांदानी, जीतमल, मोहित गुप्ता, भूसरा केपाली बैन। ये आप देखिए कल जो बारहवीं क्विज थी ना, इसके सही जवाब थे वन, पहले में सी, दूसरे में बी और तीसरे में सी, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग भी इसमें शामिल होते रहिए। और वैसे आपको मालूम होगा कि अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी करें तब आप लोग के आप लोगों की परीक्षा में इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस रहते हैं और कुछ जाने वाला थोड़ी है। भाग लेते रहिए, मिलेगा तो अच्छी बात है और नहीं मिलेगा तो अच्छी बात है। आपकी जनरल नॉलेज की जानकारी तो कम से कम बढ़ रही है, ठीक है। चलिए कल फिर हम लोग फिर से मिलेंगे, कल के जो क्वेश्चंस रहेंगे उनके आंसर भी जानेंगे और कल आज के जो विजेता रहेंगे, कल जो देखेंगे हमें, उन पर भी हम लोग देख लेंगे, उनके नाम भी जान लेंगे।